हाय फ्रेंड्स, कैसे हो? वेलकम है आपका nishu's idea में। मैं हूं निशु। होप कि आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही आसान DIY घर पर स्क्रब कैसे करें। बहुत ही आसान तरीका है और ये जो इंग्रेडिएंट है सभी के किचन में होते हैं और आप इससे बहुत ही ईजिली कर सकते हो। ये हमारे स्किन के लिए, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहे। और हेल्पफुल रहे तो आप उसे लाइक कीजिएगा, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल बटन ज़रूर दबाएं जिससे कि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वो है ये Tomato, ये टमाटर, लाल टमाटर बहुत ही बेनिफिशियल होता है हमारे हेल्थ के लिए एंड हमारे स्किन के लिए, क्योंकि इसमें विटामिन सी होता है और और भी बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जो कि हमारे स्किन को बहुत ही ग्लोइंग बनाता है, क्लीन करता है एंड स्किन से टैनिंग को रिमूव करता है। तो चलिए मैं uh, आपको दिखाती हूँ। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा टमाटर। तो यहाँ पे हम इसे हाफ में कट कर लेंगे इस तरीके से। और इसे करने से पहले अपने फेस को आप क्लीन क्लीन कर ले कोई भी फेस वॉश से, जो कि मैं कर चुकी हूँ। और यहाँ पे मैं अपने फेस को गीला कर लूँगी टोनर के हेल्प से, इस तरीके से। आप फेस को गीला भी कर सकते हो। और फिर हम यहाँ पे लेंगे आधा टमाटर एंड इसके ऊपर हम डालेंगे एक चम्मच चीनी। ये बहुत ही अच्छा स्क्रब है DIY, जिसे आप घर पे इजीली बना सकते हो और कर सकते हो। और ये सबके घर में इजीली अवेलेबल भी होता है। एंड उसके बाद हम डालेंगे इस पे ये शहद, जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। स्किन में शाइन ऐड करता है, मॉइस्चराइज करता है एंड स्किन को सॉफ्ट एंड सपल बनाता है। तो इस तरीके से आपको ये तीन इंग्रेडिएंट लेना है एंड आपको अपने स्किन पे इसको हल्के हाथों से इस तरह से मसाज करना है, रब करना है।
हल्के हाथों से आपको इस तरह से सर्कुलर मोशन में आपको जहाँ जहाँ स्किन में डेड स्किन सेल्स है, टैनिंग है, कालापन है, डर्ट है, डस्ट है, वहाँ पे आपको इस तरह से दो से तीन मिनट तक मसाज करना है। ये हमारी स्किन को क्लीन करता है, एक्सफोलिएट करता है एंड जितने भी डेड स्किन सेल्स होते हैं एंड डर्ट डस्ट होते हैं पॉल्यूशन की वजह से, सबको ये रिमूव करता है बहुत ही ईजिली। तो आपको इसे हल्का हल्का प्रेस करना है एंड फिर आपको इसको इस तरह से स्क्रब करना है। यहाँ पे ज़्यादातर black head and white head होते हैं तो आपको यहाँ पे ज़्यादा फोकस करना है। ये जो स्क्रब है हमारे स्किन से बहुत ही ईजिली डेड स्किन सेल्स को and black head white head को ईजिली रिमूव करता है एंड हमारे स्किन को सॉफ्ट बनाता है, ग्लोइंग बनाता है, नेचुरल ग्लो ऐड करता है। और ये ऑल स्किन टाइप्स है, सभी स्किन वालों इसे कर सकते हो। इस तरह से आप स्क्रब डेली भी कर सकते हैं या तो आप वीक में दो से तीन बार करें बेस्ट रिजल्ट के लिए एंड आप देखोगे कि आपके स्किन ग्लोइंग हो गए हैं एंड जितना भी सन से टैनिंग हो जाते हैं उसको भी ये रिमूव करता है, स्किन को एक्सफोलिएट करता है, डेड स्किन सेल्स जो होते हैं उसको ये इजीली रिमूव करता है। तो आप इससे अच्छा स्क्रब आप DIY नहीं हो सकता, ये बहुत ही अच्छा है। मैं वीक में दो से तीन बार ज़रूर करती हूँ इस तरह से एंड आप देख सकते हो स्किन को ये बहुत ही डीपली क्लीन करता है। इस तरह से आपको दबाना है एंड चाहो तो आप इसमें और शुगर ऐड कर सकते हो। एंड अगर आपके स्किन पे पिंपल्स हैं, एक्ने हैं, तब आप इसे ना करें, नहीं तो और प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। तो जब आपके स्किन पे एक्ने पिंपल्स ना हो तब आप स्क्रब करें। बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि स्क्रब कब करना चाहिए, कितने एज के बाद करना चाहिए। तो आप 20 के बाद स्क्रब करें क्योंकि उससे पहले हमें ज़रूरत नहीं होती, हमारे स्किन पे ब्लैक हेड वाइट हेड नहीं होते हैं और डेड स्किन सेल्स नहीं होते हैं। तो आप 20 के बाद स्क्रब करें, कोई भी घर वाला या आप रेडीमेड स्क्रब भी बहुत सारे होते हैं।
तो अगर आप वीक में दो बार स्क्रब करते हो तो आपके स्किन सॉफ्ट बनी रहती है, ग्लोइंग रहती है और जितने भी एजिंग की प्रॉब्लम होती है आ, उसको भी ये दूर करता है, सन टैन को रिमूव करता है। एक्ने पिंपल्स अगर आपके स्किन में दाग धब्बे हैं तो उसको भी ये, अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हो तो उसको भी ये धीरे धीरे रिमूव करता है। पोर्स को ये क्लीन करता है। सो ये बहुत ही अच्छा है, इस तरह से आप देख सकते हो। और ये आपको पैक का भी काम करता है। तो आपको इस तरह से दो से तीन मिनट तक करने के बाद आप इसको इसको दस मिनट के लिए छोड़ दें अपने स्किन पे एंड उसके बाद आप पानी से इसे वॉश कर लें। सो, अब मुझे इसे करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं एंड अब मैं इसे छोड़ दूंगी दस से पंद्रह मिनट के लिए, जिससे कि हमारा पैक का भी ये काम कर दे, क्योंकि इसमें हनी है, शुगर है एंड टोमेटो का एक्सट्रैक्ट है, जूस है इसमें। तो इसको मैं लगे रहने दूंगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए, आप छोड़ दें, कम से कम दस मिनट ज़रूर रखें एंड उसके बाद आप नॉर्मल पानी से वॉश कर लें। तो चलिए मिलती हूँ मैं दस मिनट के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अपने स्किन को, फेस को धो लिया है एंड मेरी स्किन अभी बहुत ही ग्लोइंग हो गई है, क्लीन हो गई है एंड जितने भी डेड स्किन सेल्स थे and black head white head बहुत ही ईजिली ये रिमूव कर दिया है। सो बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे वीक में दो से तीन बार करें या तो आप इसे डेली भी कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है स्किन को ग्लोइंग, सॉफ्ट एंड क्लीन बनाने का, टैनिंग को रिमूव करने का, दाग धब्बे को दूर करने का, जितने भी कालापन होता है, डर्ट डस्ट होता है, सब ईज़िली ये रिमूव कर देता है। सो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अब हम यहाँ पे लगाएंगे थोड़ा सा एलोवेरा जेल, जिससे कि हमारे स्किन को थोड़ा सा आराम मिले, क्योंकि हमने अभी स्क्रब किया है। तो थोड़ा सा आपको एक मटर के जितना लेना है एंड पूरे स्किन पे इसको मसाज करना है। सो, ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कीजिएगा और पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए friends bye bye and take care. Thank you so much for watching. Bye.